गुड मॉर्निंग तो अल अफ यू आई होब यू आर वेरी वेर हल्थी और फिट एट एट यूर होम क्लास फोर्थ आपका चैप्टर नमबर फाइफ है ब्यूटिफल प्रोवर्ब्स यानी सुन्दर कहावते आज हम इसी के उपर बात करेंगे हर लेंग्वीज में सूज भूस से बड़ी समझदार कहावते होती है जो हमें जीने का तरीका सिखाती है और उस समाच के विचारों नियामों और मानियताओं से अवगत कराती है उन्हें मुहावरे कहा जाता है इंग्लिश में इसे प्रोवर्ब्स कहते हैं आज हम बात करेंगे कुछ इन ही मुहावरों की जैसे फॉर एग्जामपिल हमारा फ़न यानी सोचुए खाकर बिली हच को चली इसका यूज हम वहाँ कर सकते हैं जा कोई वेक्ती आँखों में दूल जोकता है जैसे कोई इनसान बहुत सारे पाप करकर दुनिया को दिखाने के लिए इश्वर की बात करे दुनिया को दिखाने के लिए खुद को बदले और असल में वहब जैसे अथा पहले वैसे ही है इसे कहते हैं सोचुए खाकर बिली हच को चली यानि ना नोमन तेल होगा न रादा नाचे की इसके यूज़ वहाँ होता है जा कोई काम होना असंबह हो जैसे कि मैं आप से कहूं की ताजमेल मेरा हो जाए तो यह असंबह कामे की ताजमेल मेरा नहीं हो सकता ऐसे ही कुछ प्रोवर्ब्स हैं आपको जो अपनी नोटबुक में राइट करने हैं वो मैं आपको अभी बताती हूँ यह है आपके complete the flowing's प्रोवर्ब्स नमबर वन है आपका no use of crying over split milk इस चलकते हुए दूद पर रोने से कोई फायदा नहीं है means there is no use isn't begin upset over a situation that have already happened can and cannot be changed it means एजी परिस्थितियों में परिशान होने से कोई भी फायदा नहीं है जो पहले से ही हो चुकी हो और जिसे बदला नहीं जा सकता दूद तो चलक गया अब उस पर पश्तावा करना बेकार है second ने हमारा two wrongs don't make a right it means means never harm another person just because they have harmed you it means किसी दूसरे वेक्ती को सिफ इसलिए नुकसान ना पचाओ क्योंकि उन्होंने आपको नुकसान पचाया क्योंकि दो गल्चे एक अधिकार नहीं बनती third हमारा proverbs you can lead a horse to water but you cannot make him drink it means it means हम किसी को किसी के कारे के लिए इतना force नहीं कर सकते जब तक कि वे खुद ना करें इसी तरह हम गोड़े को पानी तक भी ले जा सकते हैं पर उसे पानी नहीं प्ला सकते वे तब भी पिएगा जब वे चाहेगा fourth proverbs you can not judge a book by its cover means आप किसी भी बुक को उसके कवर से जज़ नहीं कर सकते यह संबव नहीं है कि आंतिक रूप से विचार करके लोगों के बारे में हर नेलिये को परिस्ताविक बनाए किसी सही वेक्ति को गलत कहना ठीक नहीं है जब तक कि हम ठीक में का जान ना ले fifth proverb से हमारा the early bird catches the warm means पहले पोचने का फाइदा means you will have an advantage and be successful if you start early before anyone else आपको फाइदा होगा होगा अगर आप किसी और से पहले शुरुआत करते हैं तो आप सफल रहेंगे यानि the early bird catches the warm पहले पोचने से ही फाइदा मिलता है last fourth this is your homework fill the book work page number 9 आपको page number 9 आपको बुक में फिल करना है और यह जो proverbs मैंने करा हैं आपको यह अपनी जीके की notebook में write करने है thank you